चलिए दोस्तों, आ, अब एक नई बात करते हैं। अभी C Programming के हमने कुछ लेक्चर सुने, कुछ चीज़ों को जाना। ये जो पेपर है B S C part third का, C programming and numerical analysis, इसके अंदर प्रैक्टिकल भी है। और C Programming लैंग्वेज के प्रैक्टिकल जो है वो कभी भी मुश्किल नहीं होता, तो इतना आसान भी नहीं होता। तो ये लेक्चर स्पेशली मैंने उस C Programming के लेक्चर प्रैक्टिकल को तैयार करने के लिए बनाया है। और विशेषकर जब ये जो समय चल रहा है कोविड नाइन्टीन का, जिसमें बच्चों को लैब की फैसिलिटी शायद प्रोवाइड नहीं हो पाएगी, तो ऐसे में कम से कम हमें ये प्रैक्टिकल कैसे घर पे किए जा सकते हैं उसको जानना भी ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं कि अगर प्रैक्टिकल करने का हमारा कोई नंबर आता है तो हम उसको किस तरीके से करें और क्या स्कीम्स हैं, क्या उसके बेसिक्स हैं, प्रैक्टिकल कैसे किए जाते हैं और क्या उसकी यूटिलिटी है यहाँ पर, तो इसके बारे में हम जानने और समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हमें प्रैक्टिकल की आवश्यकता क्यों है? मैथमेटिक्स में प्रैक्टिकल, भाई मैथमेटिक्स में कौन से प्रैक्टिकल होते हैं, यहाँ कौन से एपरेटस होते हैं, ऐसे प्रश्न सुनने में आते हैं। तो भाई प्रैक्टिकल का कभी भी ये अर्थ नहीं होता है कि कोई एपरेटस होगा या कोई केमिकल होगा, हम एक केमिकल को दूसरे में मिलाएंगे और उससे कुछ बनेगा, या कोई या कोई एपरेटस होगा वो हमें कोई रीडिंग देगा, हम उससे कुछ काम करेंगे। यही प्रैक्टिकल नहीं होता है। ये सब जो किए जाते हैं ना केमिस्ट्री में या फिज़िक्स में, ये इसलिए किए जाते हैं कि उनकी कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं और उनको रियल लाइफ सिचुएशन में सामने कैसे समझा जाए, यही तरीका मैथमेटिक्स के प्रैक्टिकल में काम आता है। मतलब हमें वो जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हमने देखी और सुनी है, समझी हैं, उनको हम किस तरीके से रियल लाइफ सिचुएशंस में देखें, जानें, ठीक है। और जो रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स हैं, रियल लाइफ प्रॉब्लम्स हैं, उनकी रेलेवेंस उस सब्जेक्ट के साथ क्या उसका जुड़ाव है और क्या उसकी उपयोगिता है, वो हम जानें। साथ ही साथ वो जो उपयोग में आ रहा है और जहाँ वो उपयोग में आ रहा है अप्लाइड साइंसेज में या किसी भी और चीज़ में जहाँ वो उपयोग में आ रहा है, तो प्रैक्टिकल का मतलब ही होता है कि प्रैक्टिकलिटी, यानी कि उसकी जो जो रियल लाइफ सिचुएशन में जो उसको लागू करने की जो योग्यता होती है वो उसकी प्रैक्टिकलिटी होती है। तो इसका मतलब ये है कि जो प्रैक्टिकल है, मैथमेटिक्स में भी प्रैक्टिकल भाई उतना ही इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये कुछ लिस्ट है जो हमारे सिलेबस में दी हुई है Practicals की, ठीक है। तो लिस्ट है, काफ़ी लंबी सी लिस्ट है और सिलेबस में कुछ ना कुछ तो देना था इसलिए है, मेरे को मैं ऐसा मान के चलता हूँ। हालांकि इसको काफ़ी साइंटिफिकली डिज़ाइन करने की कोशिश की है कि इसमें जो C Programming के जो कॉन्सेप्ट्स आपको सिखाए हैं वो ज़्यादातर आ जाएं और आप मतलब उनको एक तरह से समझ पाएँ। तो harmonic series, quadratic equation, binomial coefficient, do while loop में, और ग्रुप फ्रीक्वेंसी टेबल बनाना, minimum cost of operation, average of number, matrix की, और मीडियन, मीड मोड मीडियन है, एरिया ऑफ कर्व है, one string to another string copy है, स्ट्रिंग यूजिंग परसेंटेज फॉर्मेट, इस तरीके के बहुत सारे Practicals इसमें दिए हुए हैं इस लिस्ट में। लेकिन ये लिस्ट ना तो एग्जॉस्टिव है, एग्जॉस्टिव मतलब ये लिस्ट पूरी नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये पूरी है कि इसके अलावा तो कुछ आ ही नहीं सकता है। इसलिए we should be flexible, हमें थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, थोड़ा सा लचीलापन हमें अपनी सोच में लाना पड़ेगा। और हम देखते हैं, हम एज ए टीचर हम हम भी देखते हैं कि बच्चों बच्चे जो भी आते हैं यहाँ पर, कई बार होता है कि वो प्रैक्टिकल जो सिलेबस में लिखे हुए हैं वो नहीं समझ में आते या नहीं कर पाते, हमारे समझाने के बावजूद भी नहीं आते। तो कुछ फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। हमने कोशिश करी है इस चीज़ में फ्लेक्सिबिलिटी डालने की और कुछ ऐसे प्रैक्टिकल जोड़ने की जो जिनकी कोडिंग तो आसान है, कोडिंग आसान है और साथ साथ वो जो C Programming की जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उनको भी इंक्लूड कर रहा है, उनको भी ले रहा है। मतलब आप सीख पा रहे हो C Programming की सारी कॉन्सेप्ट, साथ ही साथ आपको उसको सीखने में या उसको प्रैक्टिकली देखने में मुश्किल नहीं आ रही है। तो ये कुछ और लिस्ट है, इसके अंदर कुछ अलग चीज़ें हैं। इवन ऑड नंबर है, फिबोनाची की सीरीज़ है, फैक्टोरियल है, एवरेज ऑफ नंबर है, सम ऑफ टू मैट्रिसेस है, है ना, फाइल को ओपन करना और अपेंड करना है ना, मीन मोड मीडियन निकालना, प्रोडक्ट ऑफ टू मैट्रिसेस है, एक स्ट्रिंग से दूसरी पे कॉपी करना है, सैम्पल कैलकुलेटर एक बड़ा प्रोजेक्ट टाइप है, लेकिन मुश्किल नहीं है, ये बहुत आसान है कैलकुलेटर बनाना। C Programming बहुत आसान है। जब हमारा ये नंबर आएगा, जब आप देखेंगे, बहुत ही आसान चीज़ है ये। चलिए, हमें साथ साथ प्रैक्टिकल में अच्छा परफॉर्म करने के लिए उसकी मार्किंग स्कीम को भी जानना और समझना चाहिए। तो एक बात जान लीजिए, जो बी एस सी के स्टूडेंट्स हैं, बी एस सी पार्ट थर्ड के स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए प्रैक्टिकल जो है वो पच्चीस मार्क्स का है। इसके अंदर पाँच मार्क्स उसके रिकॉर्ड के हैं, दो प्रैक्टिकल हम नॉर्मली प्रैक्टिकल एग्जाम्स में देते हैं, सॉल्व करने के लिए या कोडिंग करने के लिए। उसमें से प्रैक्टिकल वन के सात मार्क्स, प्रैक्टिकल टू के भी सात मार्क्स, दोनों प्रैक्टिकल बराबर बराबर मार्क्स के होते हैं। किस तरीके से आपने उसको रिप्रेजेंट किया होता है, क्या आपने रिजल्ट निकाले होते हैं, आपने प्रोग्रामिंग सही कर रखी है कि नहीं कर रखी है, ये सब चीज़ें उसके अंदर देखी जाती हैं। इसके अलावा वाइवा वोसे है, वाइवा वोसे जो है उसके भी छः मार्क्स होते हैं। सिमिलरली जो बी ए के स्टूडेंट हैं, बी ए में भी लोग मैथ्स लेते हैं, बी ए में भी बच्चे मैथ्स लेते हैं, मैथ्स एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है, तो उसके अंदर रिकॉर्ड पाँच मार्क्स का है, प्रैक्टिकल छः मार्क्स का है, दूसरा प्रैक्टिकल भी छः मार्क्स का है और वाइवा वोसे जो है वो पाँच मार्क्स का है। इस तरीके से टोटल बाईस मार्क्स के प्रैक्टिकल जो है वो बी ए पार्ट थर्ड के स्टूडेंट्स के लिए है। चलिए हम सबसे जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है सबसे पहले रिकॉर्ड बनाने का, तो रिकॉर्ड कैसे प्रिपेयर किया जाता है। तो सपोज़ हमारी जो पहली प्रॉब्लम है उसी की बात हम कर लें कि हमें दिया हुआ है to find the sum of harmonic series और उसका सॉल्यूशन हमें अपनी प्रैक्टिकल फाइल में लिखना है। हम प्रैक्टिकल फाइल प्रिपेयर करनी है तो किस तरीके से हम बनाएंगे। सबसे पहले तो हार्मोनिक सीरीज़ जो है उसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसके बारे में या उसकी जो अंडरस्टैंडिंग है उसके बारे में हम सबसे पहले शुरुआत में लिखेंगे कि हार्मोनिक सीरीज़ एक्चुअल में होती क्या है। माने कि उस प्रैक्टिकल फाइल को कोई भी पढ़े तो उसे समझ में आना चाहिए कि प्रैक्टिकल जो लिखा गया है उसका बेसिक क्या है, वो है आया कहाँ से। उसके बाद उसको सॉल्व करने से सम की बात करी है तो सम किस तरीके से निकाला जाता है, तो उसकी अप्रोच आपको आनी चाहिए, मैथमेटिकल अप्रोच है बेसिकली, ठीक है ना। उसके अलावा उसका कॉन्सेप्ट, ब्रीफ कॉन्सेप्ट मतलब कहना मतलब ये थी C Programming के अंदर वो कैसे उसका प्रोग्राम बनाएंगे ये जानना ये जानना और ये बताना आवश्यक है। तो उसके अंदर के जो स्टेटमेंट जो यूज़ में हम लेंगे प्रोग्राम के अंदर या जो लिए हैं, है ना, वो हम यहाँ पर लिखेंगे। एक्चुअल में प्रोग्राम तो प्रैक्टिकल करते समय बना लिया जाता है, लेकिन जब लिखा जाता है तो लिखने का तरीका ये होगा। इसी तरीके से फिर उसके बाद एक फ्लो चार्ट बनाएंगे। फ्लो चार्ट के बारे में आप जानते हैं ट्वेल्थ क्लास से ही। और फिर उसके बाद हम एक्चुअल प्रोग्राम जो हमने बनाया है, है ना, यदि हम उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं तो हम उसका प्रिंट आउट लेंगे और उसको हम अपनी प्रैक्टिकल फाइल में चिपकाएंगे, या फिर हम उसको हाथ से अपनी प्रैक्टिकल फाइल में लिख लेंगे किसी भी खाली कागज पे जो उसके अंदर लगा हुआ है। सिमिलरली जो उसका आउटपुट है उसका भी हम प्रिंट आउट लेने की कोशिश करेंगे यदि हमारी लैब में प्रिंट वर्क कर रहा है या हमारे पास प्रिंटर अवेलेबल है, और यदि नहीं है तो हम उसको भी आउटपुट को भी फॉर्मेटेड तरीके से हाथ से लिख लेंगे, हैंड राइट, ठीक है। अब वाइवा वोसे की बात आती है। ये तो तरीके हुए कि हमने जो प्रैक्टिकल है उसको किस तरीके से लिखा और करीब करीब कितने प्रैक्टिकल की आवश्यकता होती है। तो मेरा ये मानना है कि लगभग दस से पंद्रह Practicals आपने अगर उस किए हैं ना, जितना भी आपको मौका मिल पाया, कम से कम दस और पंद्रह सफिशिएंट हैं, इतने प्रैक्टिकल आपने किए हैं तो ये सारी कॉन्सेप्ट्स को भी कवर करते हैं और ये आपकी प्रैक्टिकल फाइल को भी एक बल्क देते हैं ताकि ये समझ में आए कि भाई आपने एक अच्छी मेहनत की है। सिमिलरली वाइवा वोसे कैसे होता है, उसके अंदर ध्यान रखिएगा जो बेसिक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स हैं उनके बारे में पूछा जा सकता है उस प्रॉब्लम की। जैसे हार्मोनिक सीरीज़ की बात की है तो हम ये पूछ सकते हैं, या जो भी एक्सटर्नल एग्जामिनर होता है वो ये पूछ सकता है कि हार्मोनिक सीरीज़ है क्या, थोड़ा समझाने की कोशिश करो। उसके अलावा जो स्टेटमेंट या जो भी आपने प्रोग्रामिंग करते समय जो कॉन्सेप्ट आपने काम में ली है उन कॉन्सेप्ट के बारे में भी वो जानने के लिए आपसे पूछ सकता है कि आपको जानकारी है या नहीं है, ठीक है। और प्रोग्राम को बनाने के कोई और तरीके भी हो सकते हैं क्या भाई? कई बार होता है हम एक प्रोग्राम को एक ही तरीके से नहीं बल्कि मल्टीपल तरीके से बनाते हैं, तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जिसके बारे में वाइवा वोसे में पूछा जा सकता है। इसके अलावा आपने प्रोग्राम को कैसे लिखा है, आपके प्रोग्राम में आपने किस तरीके से उसकी फॉर्मेटिंग की है, क्या है वो वो सब चीज़ें आपने जो प्रेजेंटेशन आपने जो किया है अपने अपनी आंसर बुक में, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तो वो भी उसके बारे में भी आपसे बात की जा सकती है। इसी तरीके से जो आउटपुट आया वो पर्टिकुलरली वो फॉर्मेटेड आउटपुट है या नहीं है, नहीं है तो क्या कमी रह गई और उसमें क्या सुधार किया जा सकता है, इसके बारे में भी आपसे वाइवा वोसे में पूछा जा सकता है। और ये सब लगता है एग्जामिनर को कि भाई ठीक है ये सब मैं पूछ चुका और मुझे कुछ नया पूछना चाहिए, तो C Programming की जो दूसरी कॉन्सेप्ट्स हैं उनके बारे में ही पूछ सकता है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जो प्रैक्टिकल आपको दिया गया है सिर्फ और सिर्फ उसी के बारे में पूछा जाए। हालांकि कोशिश ये की जाती है कि आपको जो Practicals दिए गए हैं हम उसके बारे में ही बात करें। हमेशा ध्यान रखिए आपके मैनर्स जो हैं कंप्यूटर लैब के अंदर वो बहुत ही संभले हुए और सुधरे हुए होने चाहिए, क्योंकि जो आप इक्विपमेंट्स की हैंडलिंग कर रहे हैं ये वहाँ पर जो भी एक्सटर्नल बैठे हुए हैं, इंटरनल बैठे हुए हैं, लैब असिस्टेंट बैठे हुए हैं, जो भी कोई टीचर्स बैठे हुए हैं, वो आपको वॉच कर रहे हैं, वो आपको देख रहे हैं, ठीक है। और उसके अलावा आपको अपने पार्टनर को, नॉर्मली क्या होता है कि इक्विपमेंट हमारे यहाँ कम होता है, यानी आपका बैच तो बीस का है लेकिन कंप्यूटर जो है वो दस हैं तो दो जनों में कंप्यूटर डिवाइड है, तो एक बार में दस जने बैठेंगे, तो दस जने जो बैठे हैं वो अपना प्रोग्राम बना रहे हैं और दस जने जो हैं वो कॉपी में अपना प्रोग्राम का जो राइटअप है वो लिख रहे हैं, क्योंकि प्रोग्राम का लिखने का राइटअप भी एक, एक, एक अलग तरीका होता है, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये बहुत ही बैलेंस्ड मैनर में होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि भाई मेरा टर्न कब आएगा और दूसरा आदमी बैठा हुआ ये बहुत ही आराम आराम से काम कर रहा है। तो आप अपने पार्टनर को सपोर्ट करेंगे और कोशिश करेंगे कि भाई इक्विपमेंट के यूज़ में पैरिटी बनी रहे, ठीक है, सबका बराबर बराबर मौका आए। और इसके लिए साइलेंस लैब में you should keep silence, मतलब आपको इतनी ऊंची आवाज़ में बात नहीं करनी है कि आसपास वालों के लिए और किसी और के लिए डिस्टर्बेंस क्रिएट हो। और इसके साथ साथ आपको जो भी डायरेक्शंस दिए हुए हैं, टीचर आपको जो भी बताए हुए हैं, उसको आप फॉलो करें, उसको आप बिल्कुल मानें और अपने मैनर्स बनाए रखें कंप्यूटर लैब के अंदर। चलिए, और प्रैक्टिकल कर रहे हैं, कंप्यूटर लैब पे कर रहे हैं, लेकिन अभी का जो एरा है वो बड़ा अजीब सा है। यहाँ तो वही स्थिति ये हो रही है कि पढ़ाई भी घर पे होनी है और प्रैक्टिकल भी घर पे होना है। तो भाई कंप्यूटर है क्या आपके पास? कंप्यूटर है? नहीं है, नहीं है तो फिर भाई क्या किया जाए, क्या किया जाए? तो आपके पास कोई ना कोई स्मार्टफोन ज़रूर होगा। तो आप जो स्मार्टफोन है उसको यूज़ में लेके आप अपना काम कर सकते हो। ये सबसे अच्छी बात इस चीज़ में है। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि स्मार्टफोन को कैसे काम में लिया जाता है। तो चलिए देखते हैं। देखिए, कंप्यूटर होगा तो तो आप हमेशा ही कंप्यूटर पे सी प्रोग्राम कोई भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। और मैं आपको बताता हूँ कि अगर कंप्यूटर है आपके पास तो आप क्या करें। तो मान लीजिए आपके पास कंप्यूटर है, तो नेचुरली कंप्यूटर है तो आप एक ब्राउज़र खोलिए, ब्राउज़र पे आप गूगल सर्च करिए और उस पर आप turbo C plus plus download जो भी कुछ इस तरीके का कोई भी एक वर्ड आप डालेंगे तो आपके पास ऐसे बहुत सारे साइट्स खुल जाएंगी, ठीक है। तो आपके पास ऑप्शन होंगे लेने के। तो ये जो ये developer insider dot C O dot I N पे एक साइट है, ये साइट है, इससे भी ले सकते हैं। आर्काइव से, archive code plex dot com करके साइट है, इससे भी ले सकते हैं। फाइल हॉर्स है, ये थोड़ा सा कॉशियस रखना पड़ता है इसके बारे में। कुछ चीज़ें ऐसी हैं आपको ध्यान रखना होगा कि आप किस साइट से डाउनलोड कर रहे हैं, क्योंकि किसी गलत साइट से अगर डाउनलोड कर रहे होंगे तो आप उसमें परेशानी में भी पड़ सकते हैं। तो इसके अंदर आप आराम से कुछ भी आप ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसको डाउनलोड करेंगे और इंस्टॉल करेंगे प्रॉपर, और अगर ये चीज़ नहीं आती है तो अपने किसी साथी से सहायता ले लें और आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आपको चीज़ जो है वो आ, समझ में आ जाएगी। और जो टर्बो सी है, टर्बो सी का कंपाइलर आपके यहाँ इस आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल हो जाएगा और उसके बाद उस टर्बो सी के इस कंपाइलर को आप काम में ले सकते हैं, आपके लिए वो अवेलेबल हो जाएगा। और वो वो टर्बो सी कंपाइलर जब आप खोलेंगे, जब आप एक्चुअल में खोलेंगे तो आपको जो दिखाई देगा वो नॉर्मली इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है। और इसके अंदर ही आपको अपना सारा काम करना होगा। और फिर यहाँ पर इसके ऊपर कई सारे मेन्यू हैं, फाइल मेन्यू मतलब जो आप फाइल बना रहे हैं वो खोलेंगे, ओपन करेंगे, सेव करेंगे, इस तरीके से चीज़ें होती हैं। ये जब प्रैक्टिकल मैं Practicals के बारे में डिटेल डिस्कशन करूँगा तब मैं इसी इसी चीज़ पर, इसी पैनल पर काम करूँगा और आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि चीज़ें कैसे होती हैं, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल फ़िलहाल अपन चल रहे हैं कि आ, जो साइट है वहाँ से अपने डाउनलोड करके और हमारे कंप्यूटर पे इंस्टॉल कर लिया। इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर ये आती है, ठीक है। लेकिन अब पुनः वहीं पर जाके अटकते हैं हम कि भाई ये आ, अगर हमारे पास नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, मेरे घर पे नहीं है, भाई हर एक के घर पे नहीं होता है, कोई ज़रूरी नहीं है। हालांकि बहुत अच्छा चांस है यहाँ पर कि लगभग आधे से ज़्यादा बच्चों के घर पे कंप्यूटर हो, लेकिन आधे बच्चे ऐसे भी होंगे जिन पे कंप्यूटर नहीं है। लेकिन एक बात तो मैं मान के चलता हूँ कि लगभग सभी के पास, शायद ही कोई ऐसा होगा बच्चा जिसके पास किसी भी तरह का, बहुत महंगे स्मार्टफोन की बात नहीं कर रहा, पर किसी भी तरह का एक स्मार्टफोन ना हो। कोशिश करिए कि एक स्मार्टफोन हमारे पास हो। अगर स्मार्टफोन भी अगर हमारे पास है तो उससे भी हमारा काम बन सकता है। चलिए अब देखते हैं मोबाइल को हम किस प्रकार से C Programming के काम में ले सकते हैं, क्योंकि अब घर में हमारे पास कंप्यूटर तो है नहीं, तो नेचुरली मोबाइल को हमको काम में लेना होगा। हमारी एक हमारे पास एक स्मार्ट डिवाइस है, उस स्मार्ट डिवाइस को अगर हम एफिशिएंटली काम में ले सकेंगे तो हमें इसका फ़ायदा ज़रूर ज़रूर मिलेगा। तो चलिए देखते हैं। तो ये मेरे मोबाइल की स्क्रीन है और ये जो स्क्रीन है, इस स्क्रीन को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आप भी इस बात को समझ सकें कि किस प्रकार से ये काम में आती है। तो देखिए, यहाँ सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम प्ले स्टोर पे जाएंगे। आप सबको पता है प्ले स्टोर पे प्ले स्टोर पे आप जाके और जो भी नई नई एप्लीकेशंस हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्ले स्टोर पे जाएंगे और वहाँ से हम सी कंपाइलर को सर्च करेंगे। तो सी कंपाइलर सी कंपाइलर नाम से सर्च कर सकते हैं, सी ड्रॉइड नाम से सर्च करते हैं, सी प्लस प्लस नाम से सर्च कर सकते हैं। तो बहुत सारी एप्लीकेशंस आपके सामने खोलेंगे और ज़्यादातर उसमें से मोस्टली फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे। ये सी पी पी ड्रॉइड जो I D E है ये मेरा पसंदीदा है नॉर्मली। ये थोड़ा सा इसका इंटरफेस भी अच्छा है और ये थोड़ा आसानी से काम करता है। इसको मेरे चूँकि इंस्टॉल्ड है तो मैंने इसको ओपन किया। अब मैं इसको ओपन करके अब आपको बताने की कोशिश करूंगा कि किस तरह से चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहले जैसे ही हम इसको ओपन करेंगे तो हालांकि इस स्क्रीन में काफ़ी स्लो आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन नॉर्मली ये बहुत फास्ट होता है काम। इस तरीके से एक आपके पास यूज़र इंटरफेस आएगा जिसमें आप अपना प्रोग्राम लिख सकते हैं बाकायदा, जिस तरीके से लिखा जाता है उसी तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ पर एक कंपाइल करने का बटन होता है, यहाँ पर एक रन करने का बटन होता है और यहाँ पर फाइल्स को खोलने और सेव करने के बटन होते हैं। यहाँ फाइल की बजाय प्रोजेक्ट सेव और आ, बंद किया जाता है। तो हमने जैसे वहाँ से हमने खोला सबसे पहले, इसके अंदर बहुत सारे प्रोग्राम के एग्जाम्पल्स भी इसके अंदर दिए हुए हैं जिससे आप उनको रन करके देख सकते हैं और समझ सकते हैं चीज़ों को। तो यहाँ पर मैंने लार्जेस्ट नंबर वाला प्रोग्राम एक खोला है और ये लार्जेस्ट नंबर वाला प्रोग्राम इसको खोलने के लिए इसको सेलेक्ट करेंगे और ये सेलेक्ट बटन दबाएंगे। सेलेक्ट बटन दबा के सेलेक्ट बटन जब दबाएंगे तो ये प्रोग्राम खुलेगा। इसकी विंडो I don't know किस प्रकार से यहाँ पर क्यों नहीं दिखाई दे रही है, पर ये पूरा प्रोग्राम अपने यूज़र इंटरफेस जो आया था उस यूज़र इंटरफेस के अंदर दिखाई दे जाता है। और उसके बाद जब हम उसको सबसे पहले कंपाइल करते हैं और कंपाइल करके जब बाद में उसका रन बटन दबाते हैं तो वो इस प्रकार से रन होता है और उसमें जैसे लिखा आ रहा है enter the number of elements in array, तो मैं इसमें नंबर एंटर करूंगा। और उसके बाद चूँकि मैंने कम नंबर एंटर किए, ये पाँच नंबर के लिए प्रोग्राम था, तो ये दोबारा से कह रहा है एंटर फाइव इंटीजर्स, तो मैं पाँच इंटीजर इसमें एंटर करूंगा और उसके बाद मैं देखूंगा कि किस तरीके से काम होता है। देखिए यहाँ पर इसने अपना प्रोग्राम रन करके और उसका आंसर दे दिया। हालांकि ये आंसर गलत है, तो ये गलत इसलिए है कि प्रोग्राम की कोडिंग में कोई ना कोई गलती रह गई है, तो इसको हम सुधार सकते हैं। तो ये ध्यान से देखेंगे तो हम मतलब इसमें जो काम करने का तरीका है वो काम करने का तरीका एक बहुत ही आसान और ठीक सा तरीका है। इसके बाद जैसे अब मैं कोई और भी एग्जाम्पल लेने की कोशिश करता हूँ इसके अंदर, और मैं और कोई दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ और सर्च करता हूँ उसको क्या लेना चाहिए। जैसे मैं ये इवन ऑड नंबर वाला ले लेता हूँ। अब ये इवन ऑड नंबर वाले प्रोग्राम को मैं खोलूँगा तो ये प्रोग्राम मेरे पास इस प्रकार से खुला। वो पिछला वाला प्रोग्राम भी ऐसे ही खुलता है, लेकिन वो समहाउ क्यों नहीं खुला था मुझे नहीं कोई प्रॉब्लम रह गई होगी। एनीवे, ये खोला मैंने, रन किया तो यहाँ पर पूछा इसने इंटीजर चेक करिए, तो इंटीजर मैंने रखा तो इसने इसका जवाब दे दिया six fifty four is even. तो इस तरीके से हम जितने भी प्रोग्राम हैं खोल के देख सकते हैं, चला के देख सकते हैं, और हम चाहें तो नया प्रोग्राम भी हम इसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि हम नई कोडिंग भी इसमें डाल सकते हैं, अपने न सिर्फ उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, न सिर्फ उसको टाइप करके हम सेव कर सकते हैं, रन कर सकते हैं, उसमें एडिटिंग कर सकते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से काम कर सकते हैं जिस तरीके से हम सामान्यतः कंप्यूटर पे करते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं इतनी मुश्किल भी नहीं है, और हम आप दे, आपने देखा हम हम चाहें तो अपने अपने आ, मोबाइल को जो कि जो कि हम नॉर्मली मूवीज़ देखने के काम में ले रहे हैं, व्हाट्सएप देखने के काम में ले रहे हैं, दूसरे दूसरे अन्य तरीके के कामों में ले रहे हैं, हम उसको किसी प्रोडक्टिव यूज़ में भी ले सकते हैं। तो I hope आपके ये बात समझ में आई होगी। जब भी स्मार्टफोन का यूज़ करते हैं तो स्मार्टफोन में आपने देखा कि बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं और उसके अंदर भी हम अब चाहें तो अपने कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं, घर पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। आपको आपको हो सकता है कि कंप्यूटर वाला एक्सपीरियंस नहीं मिले, लेकिन ये बहुत ही अच्छी बात होगी कि आप कम से कम एक हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस, जिसे कहें कि आप खुद करके देख पाएंगे कि प्रोग्रामिंग कैसे हो रही है या Practicals जो हैं वो कैसे हो रहे हैं। ठीक है, तो हालांकि हो सकता है आप उसके आ, आपके पास प्रिंटर नहीं हो, जब नेचुरली जब स्मार्टफोन ही है और कंप्यूटर नहीं है तो प्रिंटर भी नहीं होगा, तो आप हो सकता है कि उसके प्रिंट आउट नहीं निकाल पाएँ, तो घर में उस तरीके से आपकी प्रैक्टिकल फाइल भी तैयार नहीं हो पाए। लेकिन मेरे को ये भरोसा है कि आप अपने Practicals को ज़रूर तैयार कर लेंगे और साथ ही साथ आप उसके वाइवा को भी तैयार कर लेंगे। ठीक है, तो इसके बाद जो चीज़ें आएंगी उसमें हम जो आगे के आने वाले Practicals हैं वो एक एक करके लेंगे और उनको कैसे करना है, कैसे तैयार करना है, क्या उनका आउटपुट आएगा, उसको बिल्कुल सी कंपाइलर पे चला कर देखेंगे कि वो किस तरीके से वर्क करता है। सो, तब तक के लिए stay tuned and thank you very much, all the best.